तो दोस्तों, महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा 2023 के आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं। इस स्कॉलरशिप के तहत स्टूडेंट को अच्छी खासी स्कॉलरशिप मिलती है। कक्षा 6 से लेके कॉलेज तक के स्टूडेंट हैं इस परीक्षा में भाग ले सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा 2023 के बारे में पूरी जानकारी बताऊंगा। यथा इसकी आवेदन प्रोसेस है, एग्जाम Syllabus है, डॉक्यूमेंट है, आवेदन फीस वगैरह वगैरह। अगर आपको भी जानना है तो मेरे साथ वो आप बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI। तो दोस्तों, सबसे पहले तो महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा की कुछ बेसिक जानकारी आपको बता देता हूं कि इसका क्या मतलब है, इसका क्या उद्देश्य है। देखिए, इस परीक्षा का मुख्य उद्देश्य यही है कि महात्मा गांधी जी के जो विचार थे, जो उनके सिद्धांत थे, उन सिद्धांतों को है आगे बढ़ाना और बच्चों में उन सिद्धांतों को विकसित करना। और इसके लिए एक परीक्षा आयोजित करवाई जाती है और परीक्षा में कैंडिडेट यदि सफल हो जाता है तो उसको उचित इनाम भी दिया जाता है। चलिए अब इसके कुछ बेसिक जानकारी बताता हूं। देखिए दोस्तों, ये जो महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा है वो तीन ग्रुप में आयोजित होती है। ग्रुप वन के अंदर कक्षा छह से लेकर आठ तक के स्टूडेंट को शामिल किया जाता है। ग्रुप दो के अंदर कक्षा नौ से लेकर बारहवीं तक स्टूडेंट को शामिल किया जाता है और ग्रुप तीन के अंदर आगे जो कॉलेज वाले स्टूडेंट हैं, जिसमें यूजी और पीजी के स्टूडेंट शामिल हैं। तो तीन ग्रुप में है और अलग-अलग ही इनके लेवल हैं, अलग-अलग इनका यहाँ पे Syllabus है। Syllabus के बारे में हम आगे बात करेंगे। चलिए अब मैं आवेदन के बारे में बताता हूं कि आप इसके लिए आवेदन कैसे, कहां से और कब तक कर सकते हैं। तो देखिए, फिलहाल आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं और अभी तक इसकी जो लास्ट डेट है वो 5 जनवरी 2024 तक है और इसकी जो मुख्य परीक्षा होने वाली है वो 28 जनवरी 2024 को होने वाली है। और देखिए, जो मुख्य परीक्षा है इसके लिए आपको कहीं दूर जाने की आवश्यकता नहीं होगी। आपका जो होम जिला है तो होम जिले के अंदर ये एग्जाम होने वाली है। अब यहाँ पे आवेदन को लेके खास जानकारी देना चाहूंगा। देखिए, एक तो जो आवेदन फीस है बिल्कुल फ्री है, यानी यदि आप इसके लिए आवेदन करते हो तो किसी प्रकार का कोई शुल्क आपको यहाँ पे नहीं देना पड़ेगा। और ये जो आवेदन है स्टूडेंट है डायरेक्ट नहीं कर सकता। यदि आपको इस परीक्षा में भाग लेना है और आवेदन करवाना है तो संबंधित जिस स्कूल में आप पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे वो प्राइवेट स्कूल हो, चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल या कॉलेज हो, उसके संबंधित जो डायरेक्टर हैं, टीचर्स हैं, उनसे आपको संपर्क करना है, क्योंकि आवेदन है केवल स्कूल की आईडी से ही भरे जाएंगे। अब ऑनलाइन आवेदन फॉर्म कैसे भरा जाता है इसके लिए हमारी अलग से वीडियो है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आराम से है वो देख लीजिएगा। तो कहने का मतलब है कि डायरेक्ट स्टूडेंट है इसके लिए आवेदन है वो नहीं कर सकते। चलिए, अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट की बात करते हैं कि आवेदन के समय आपको किन किन डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए खास डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। एक तो आपकी फोटो है, एक आपका सिग्नेचर है, इसके अलावा जो भी आपकी कैटेगरी है S C, S T, O B C, तो यहाँ पे उसका कास्ट सर्टिफिकेट की आपको आवश्यकता वो पड़ने वाली है। चलिए एग्जाम के बारे में बात करते हैं कि एग्जाम का पैटर्न किस प्रकार से होगा, क्या सिलेबस रहेगा। तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि 28 जनवरी 2024 की इसकी मुख्य परीक्षा होने वाली है। तो यहाँ पे देखिए मैंने शुरुआत में आपको तीन ग्रुप बताए, तो ग्रुप के हिसाब से इसकी एग्जाम होने वाली है। तो यहाँ पे देखिए ग्रुप नंबर वन है कक्षा छह से लेके आठ तक, तो यहाँ पे टोटल जो क्वेश्चन आएंगे वो 50 आएंगे, 50 नंबर का ही होगा और 90 मिनट है स्टूडेंट को मिलने वाली, यानी तकरीबन डेढ़ घंटे का समय आपको मिलने वाला, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे ग्रुप दो और तीन यानी कक्षा नौ से लेके कॉलेज तक यहाँ पे टोटल 100 क्वेश्चन आने वाले हैं और यहाँ पे 100 नंबर के होंगे और 90 मिनट आपको यहाँ पे वो मिलने वाली, यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए एग्जाम की बात करें तो एग्जाम ऑफलाइन होगी, ओएमआर सीट के ऊपर ऑब्जेक्टिव टाइप की होगी, एबीसीडी या एबीसीडी में आपको यहाँ पे उत्तर देना पड़ेगा। तो ऐसे में स्टूडेंट को मैं कहना चाहूंगा, देखिए आपको ये एग्जाम देनी चाहिए, भले ही आपका इसके अंदर नंबर नहीं है लेकिन आपको कुछ सीखने को वो जरूर मिलेगा। और देखिए जैसे आप एग्जाम दोगे तो आगे आगे आपकी तैयारी है वो भी होती रहेगी। चलिए सिलेबस की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे देखिए अलग अलग ग्रुप वाइज है, सिलेबस भी यहाँ पे अलग अलग रखा गया। हालांकि यहाँ पे देखिए कोई अलग से सिलेबस नहीं आने वाला, क्योंकि ये जो परीक्षा है वो गांधी विचारधारा की परीक्षा है। तो ऐसे में गांधी जी से जुड़े जो भी सवाल हैं इस परीक्षा के अंदर आने वाले, लेकिन उनका भी यहाँ पे लेवल रखा गया है, छह से आठ अलग होगा, नौ से बारह अलग होगा और कॉलेज का यहाँ पे अलग होगा। तो इसके अंदर गांधी जी का जन्म कब हुआ था, उसकी माता का क्या नाम था, कौन से उन्होंने आंदोलन चलाए थे, कौन से उसके सिद्धांत थे, गांधी जी की जो शिक्षाएं थी, इस प्रकार का सिलेबस आने वाला है। तो जैसा कि आपने फिलहाल यहाँ पे स्क्रीन पे देखा है, तो हालांकि देखिए सिलेबस तो बहुत बड़ा है यहाँ पे वैसे सभी कक्षाओं के लिए, लेकिन ग्रुप वाइज है सिलेबस बहुत ही कम छोटा है। लेकिन यहाँ पे सवाल ये उठता है कि हमारे पास तो इसके लिए कोई बुक भी नहीं है, कहां से इसको पढ़ेंगे, क्योंकि इंटरनेट को खंगालेंगे तो आप बेफिजूल की जो बातें हैं, जो अध्ययन है वो आप कर लोगे, उसका कोई मतलब नहीं रह जाता है। तो देखिए आपकी सुविधा के लिए हमने हमारी वेबसाइट पे है जो भी ये सिलेबस है, सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी गांधी जी की बुक है, पीडीएफ फाइल, उन सब का लिंक है वो प्रोवाइड करवा दिया है। आप हमारी साइट पे विजिट कीजिएगा। हमारी साइट का नाम है RAJ GURU JI dot com. तो यहाँ पे देखिए आप या तो स्कॉलरशिप का मेनू मिलेगा, वहां पर भी आप विजिट कर सकते हैं, या फिर आरबीएससी बोर्ड का आपको मेनू मिलेगा, वहां पर आप विजिट कर सकते हो। और लास्ट में आपको यहाँ पे सर्वोदय गांधी विचार का एक सेक्शन मिलेगा, यहाँ पर फॉर्म भी दिया गया है, लिंक भी दिए गए हैं, सिलेबस भी दिया गया है, सारी की सारी बातें यहाँ पे वो बताई गई हैं। एक खास जानकारी मैं आपको बताना चाहूंगा।
देखिए जो एग्जाम का पूरा जो आयोजन कर रहा है वो अपना माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर यानी आरबीएससी बोर्ड अजमेर के द्वारा किया जा रहा है। यानी फॉर्म भरवाने का काम आरबीसी बोर्ड करेगा, रिजल्ट जारी करने का काम भी आरबीसी बोर्ड करेगा। अब यहाँ पे देखिए सामान्य सी प्रोसेस है जिससे आपको यहाँ पे गुजरना पड़ेगा। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि स्कॉलरशिप कितनी मिलेगी, भैया हम इतनी मेहनत करेंगे तो भैया स्कॉलरशिप तो चाहिए ना। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, देखिए यहाँ पे मेरिट बेस पे है स्टूडेंट का सिलेक्शन होने वाला है और ये सिलेक्शन दो लेवल पे होगा, एक तो होगा राज्य लेवल पे, एक होगा जिला लेवल पे, ठीक है ना। यानी स्टूडेंट का स्टेट लेवल पे भी चुनाव किया जाएगा और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी चुनाव किया जाएगा। तो जो भी यहां मेरिट में आएंगे तो उनको यहां पे है नियमानुसार है स्कॉलरशिप है वो दी जाएगी। यदि एक स्टूडेंट का स्टेट में भी सिलेक्शन हो जाता है और जिले में भी यहां पे सिलेक्शन हो जाता है तो उनको उसी हिसाब से स्कॉलरशिप दी जाएगी। अब कितनी स्कॉलरशिप दी जाएगी तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, देखिए फिलहाल यहां पे आरबीसी बोर्ड के द्वारा स्कॉलरशिप की राशि के बारे में कोई भी बयान नहीं दिया है और ना ही इसको लेके कोई दिशा निर्देश जारी किए गए। हालांकि मेरी तरह काफी सारे क्रिएटर हो सकते हैं जो आपको ये कह सकते हैं कि इतनी मिलेगी इतनी मिलेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हर साल है इस स्कॉलरशिप के बारे में है बोर्ड के द्वारा है जानकारी दी जाती है। तो जैसे ही वो जानकारी मेरे पास आएगी तो आने वाली वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। अगर वीडियो नहीं भी बना सका तो हमारे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जैसे हमारा ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, हमारा टेलीग्राम चैनल है, हमारा फेसबुक पेज है, इन सब पे मैं जानकारी दूंगा। तो हमारे सभी सोशल मीडिया के जो लिंक हैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएंगे। जैसे जैसे अपडेट आते रहेंगे वैसे वैसे जानकारी आपको बताता रहूंगा। तो ये है महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा 2023 के बारे में कुछ सामान्य सी जानकारी। तो आशा रखता हूं कि शायद आप समझ गए होंगे। इसके अलावा यदि आपके और भी कोई सवाल है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, आपकी मदद करने में मुझे खुशी होगी। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।